Thirteen point six exercise question number two, ये हम लोग अभी यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं। चलो देखते हैं इस पर्टिकुलर सवाल में क्या चीज़ें हम लोगों को बोली गई हैं। सवाल में कह रहा है कि आपके पास एक सिलेंड्रिकल वुडन पाइप है, ठीक है, जिसका इनर डायमीटर आपको दिया हुआ है 24 सेंटीमीटर। देखो इनर आउटर, अगर इन शब्दों का प्रयोग हो गया है इसका मतलब ये सवाल वो विड्थ वाला सवाल है, ठीक है। कैसा सवाल है? विड्थ वाला सवाल है। खैर, तो अगर इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के गिवन डेटा के बारे में बात करें हम लोग, तो गिवन डेटा क्या है? सबसे पहले शेप आइडेंटिफाई करो। तो हम लोगों को एक मिनट, हाँ, छत के ऊपर बंदर है बहुत सारे, खैर जाने दो। हाँ, तो अगर मैं गिवन डेटा की बात करूँ तो गिवन डेटा हमारे पास ये है कि हमारे पास एक सिलेंड्रिकल शेप का क्या है, हमारे पास वुडन पाइप है। चलो बहुत अच्छी बात है, वेल एंड डन। अब ये जो सिलेंड्रिकल शेप का वुडन पाइप है, इस पर्टिकुलर सिलेंड्रिकल शेप के वुडन पाइप के पास हमारे पास जो इनर डायमीटर है वो इनर डायमीटर कितना दिया हुआ है, 24 सेंटीमीटर। अब अगर आपको इनर डायमीटर दिया है तो ऑब्वियस है कि आप उसका रेडियस कैलकुलेट कर लोगे। तो यहाँ से आप लोगों के पास जो इनर रेडियस निकल कर आएगा वो इनर रेडियस कितना आएगा, 12 सेंटीमीटर। और इसका रीज़न क्या हो जाएगा, इसका रीज़न हो जाएगा diameter is equals to two times of radius. Reason लिखना ना भूलें, ठीक है। फिर आगे देखो सवाल में क्या बोला है कि जो आउटर डायमीटर है वो आप लोगों का 28 सेंटीमीटर का है। डन। यानी कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में जो आउटर डायमीटर है, ये आउटर डायमीटर आपको दिया हुआ है कितना, 28 सेंटीमीटर। तो अगर आउटर डायमीटर हमको पता है तो क्या हम अगेन उसकी मदद से इनर रेडियस निकाल सकते हैं? बिल्कुल, आप उसकी मदद से इनर रेडियस निकाल सकते हो। तो इनर रेडियस यहाँ से आ जाएगा कितना, 14 सेंटीमीटर, और इसका रीज़न आ जाएगा diameter equal to two times of radius. हो गया देखो। अच्छा, बहुत अच्छी बात है। मतलब इनर और क्या कहते हैं आप लोगों के आउटर डायमेंशंस के बारे में हमें सारी जानकारी इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में दी है। अब क्वेश्चन में बोला है कि जो पाइप है उसकी जो लेंथ होगी वो 35 सेंटीमीटर होगी। देखो सिलेंड्रिकल शेप के पाइप को अगर आपने लेटा दिया, ठीक है, ज़मीन पर, तो उसकी हाइट उसकी लेंथ बन जाती है।
अगर आपने उसी सिलेंड्रिकल शेप के पाइप को खड़ा कर दिया तो वो उसकी हाइट बन जाती है। यानी कि height and length both are same. तो ऐसा नहीं सोचना है कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में हाय राम मुझको लेंथ दिया है, मुझको हाइट नहीं दिया। तो यहाँ पे लेंथ और हाइट ये दोनों ही आपका कितना रहेगा, थर्टी फाइव सेंटीमीटर। चलो बहुत अच्छी बात है। क्वेश्चन में आपको पाइप का मास ढूंढना है, ठीक है। क्वेश्चन में आपको पाइप का क्या ढूंढना है, मास ढूंढना है। ऐसा एक same to same question, obvious है डेटा थोड़ा सा चेंज होगा, डेटा तो सेम नहीं रह सकता, बट ऑलमोस्ट ऐसा ही सेम क्वेश्चन हम लोगों ने हमारा क्या कहते हैं जो स्पीयर की आखिरी एक्सरसाइज है ना उसमें भी है ये मास वाला क्वेश्चन, ठीक है, जिसमें आपको मास ढूंढना रहता है और मास किस तरीके से ढूंढते हैं ये मैंने वहाँ पे सिखाया है, ठीक है, बट कोई बात नहीं, हम लोग फिर सीख लेंगे, ठीक है। तो मास आपको ढूंढना है, इसमें इंफॉर्मेशन दी हुई है कि अगर आपके पास एक सेंटीमीटर का क्यूब का वुड होता तो उसका मास 0.6 ग्राम होता। देखो मैं सीधी भाषा में बताती हूँ, मास ढूँढने वाले क्वेश्चन दो कैटेगरी के होती है उनकी लैंग्वेज। पहली कैटेगरी ये आप लोगों के सामने है, जिसमें आपको ये लिखकर दिया जाता है कि एक सेंटीमीटर क्यूब का अगर कोई ऑब्जेक्ट होगा तो उस ऑब्जेक्ट का जो पर्टिकुलर मास होगा वो इतना होगा। ये होता है मास वाले क्वेश्चन का पहला टाइप, पहले तरीके से उसको लिखा जाता है कि हाँ ठीक है करके आप लोगों का जो मास है ऐसे। और दूसरी कैटेगरी होती है वो स्पीयर वाला क्वेश्चन आप लोगों का, जैसे कि कौन सा था यार वो, हाँ ये देखो थर्टीन पॉइंट एट का क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें भी देखो आपको मास निकालना है, लेकिन इस बार उसकी देखो लैंग्वेज क्या है। उसकी लैंग्वेज ये है कि डेंसिटी जो है वो 8.9 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। मतलब मास निकालने वाले क्वेश्चन में डायरेक्टली आपको डेंसिटी भी दी जा सकती है कि ठीक है डेंसिटी बराबर इतना, ठीक है, ये हो गया आप लोगों का एक तरीका। और दूसरा तरीका आप लोगों का ये हो सकता है जो कि अभी हम लोग 13.6 के क्वेश्चन नंबर टू में कर रहे हैं, जिसमें आपको डायरेक्टली डेंसिटी वर्ड का प्रयोग ना करते हुए, ठीक है, ठीक है, डायरेक्टली आप लोगों का डेंसिटी वर्ड का प्रयोग ना करते हुए क्या कर रहा है वो इस तरीके से लिख रहा है कि वन सेंटीमीटर क्यूब अगर होता तो उस चीज़ का क्या होता, आप लोगों का 0.6 ग्राम का मास होता। तो दोनों को ही डेंसिटी कहते हैं। मैं बता दूं, ये जो उसने आपको लिख कर भी दिया है ना कि one centimetre of cube of wood has इतना इतना मास, इसका मतलब भी डेंसिटी ही होता है। तो आपकी मर्जी, आप उसको कैसे भी कर सकते हो।
खैर, आगे बढ़ते हैं। तो हम लोगों को ये पता है कि जब जब दुनिया में मास निकालने को बोला जाता है तो मास निकालने का कोई फॉर्मूला नहीं होता है। आपको हमेशा क्या करना रहेगा, आपको हमेशा वहाँ पे वॉल्यूम कैलकुलेट करना पड़ेगा, हमेशा। जब भी आपको मास निकालने को कहे, है ना, आपको हमेशा क्या करना होगा, वॉल्यूम ही फाइंड करना होगा। वॉल्यूम फाइंड करने के बाद ही आप कैसा है आगे बढ़ोगे, ठीक है, वॉल्यूम फाइंड करने के बाद ही। चलो आगे बढ़ते हैं। तो मैडम वॉल्यूम फाइंड करना है, बिल्कुल। अब देखो जो इस टाइप के सवाल होते हैं ना, जिनमें इनर आउटर डायमेंशंस आपको दिए होते हैं, ठीक है, जो इस टाइप के सवाल होते हैं जिसमें आपको इनर डायमेंशन दिया होता है, जिसमें आपको आउटर डायमेंशन दिया होता है, तो इसे हम लोग बेसिकली कहते हैं ऐसे क्वेश्चंस जिनमें थिकनेस इन्वॉल्व है, या फिर आप अपनी लैंग्वेज में कहो क्वेश्चंस जिनमें आप लोगों को इनर और आप लोगों को आउटर डायमेंशन दोनों दिए होते हैं। तो इस तरीके के सवाल जिनमें इनर डायमेंशन भी दिया है, इस तरीके का सवाल जिसमें आउटर डायमेंशन भी दिया है, यहाँ पे टोटल, यहाँ पे टोटल दो प्रकार के वॉल्यूम एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। यहाँ पे टोटल कितने प्रकार के वॉल्यूम एग्जिस्ट करते हैं, यहाँ पे टोटल दो प्रकार के वॉल्यूम एग्जिस्ट करते हैं। अगर किसी ने तुमसे ये पूछा कि वो जो ऑब्जेक्ट है, क्वेश्चन में ऑब्जेक्ट कुछ भी हो सकता है, तो आपके पास जो ऑब्जेक्ट है उस ऑब्जेक्ट का वॉल्यूम कितना है, ठीक है, उस ऑब्जेक्ट का वॉल्यूम कितना है, या फिर उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट की कैपेसिटी कितनी है, या फिर कितना वो ऑब्जेक्ट अपने अंदर होल्ड कर सकता है, मतलब उस ऑब्जेक्ट के अंदर कितना लीटर तेल आ सकता है, कितना लीटर पानी आ सकता है, like that, something like that, इस तरीके का पूछा जाए, ठीक है, कि भाई बता दे उसकी कैपेसिटी क्या है, भाई बता दे उसकी कैपेसिटी क्या है, अगर ये पूछा जाए तो इसका मतलब आप समझ लीजिए कि वहाँ पर आप लोगों को इनर डायमेंशंस का प्रयोग करके वहाँ पे आपको क्या निकालना है, इनर वॉल्यूम निकालना है, ठीक है। अगर आप लोगों को वहाँ पे ये पूछ लिया जाए कि भाई मुझे बता दे कि वहाँ पे वो जो ऑब्जेक्ट है उसका वॉल्यूम कितना है, तो आपको वहाँ पे इनर डायमेंशंस का प्रयोग करके आपको इनर वॉल्यूम निकालना है। परंतु अगर क्वेश्चन में आपसे ये पूछ लिया जाए कि मुझको ये बताओ कि उस ऑब्जेक्ट को जो बना रहा है, जिस चीज़ से वो ऑब्जेक्ट बन रहा है, कांच से ऑब्जेक्ट बन सकता है, लोहे से बन सकता है, प्लास्टिक से बन सकता है, रबर से बन सकता है, किसी भी चीज़ से बन सकता है ना, ऑब्जेक्ट तो ऑब्जेक्ट होता है भाई। तो जिस मटेरियल से आपने उस ऑब्जेक्ट को बनाया है उस मटेरियल का वॉल्यूम कितना है, ठीक है। दूसरी चीज़ आपको ये पूछी जा सकती है, अगर आपके पास क्वेश्चंस में इनर और आउटर आपको दिख गया है तो इसका मतलब आप समझ जाओ कि आपके पर्टिकुलर सवाल में वो आपको क्या करवा रहा है, दो प्रकार के वॉल्यूम आपसे वो पूछ सकता है। जो पहला प्रकार का वॉल्यूम है वो ये हो सकता है कि बताइए उसकी कैपेसिटी क्या है, और दूसरा प्रकार का वॉल्यूम ये हो सकता है कि बताओ जिस मटेरियल से हमने उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को बनाया है उस मटेरियल का वॉल्यूम कितना है। ठीक है, तो वो मैडम अभी तक तो हम जितने भी सवाल करते आए, जितने भी सवाल, उसमें तो कभी आपने ऐसा नहीं कहा कि दो प्रकार के वॉल्यूम होते हैं, ऐसा कर लेना, वैसा कर लेना, ये कर लेना। आप आज क्यों बता रहे हो? क्योंकि ये थिकनेस है, इसमें इनर डेटा भी दिया है, इसमें आउटर डेटा भी दिया है। तो अगर इनर डेटा और आउटर डेटा दिया हो, इसका मतलब आप लोगों को आपके सवाल को क्या करना होगा, इस तरीके से अप्रोच करना होगा कि उसकी वॉल्यूम ऑफ ऑब्जेक्ट, ठीक है, वो एक कंसेप्ट, और दूसरा वॉल्यूम ऑफ मटेरियल वो एक अलग कंसेप्ट। हाँ, अगर मान लेते हैं आपके सवाल में आउटर इनर जैसे किसी शब्द का प्रयोग नहीं किया जाता, नॉर्मली आपका सवाल ऐसा होता कि भाई बता दो इस पर्टिकुलर सवाल का वॉल्यूम, तो वहाँ पे आप वॉल्यूम ऑफ ऑब्जेक्ट निकालो या वॉल्यूम ऑफ मटेरियल निकालो, सेम ही फॉर्मूला लगता है सबके लिए, ठीक है। लेकिन क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को दो अलग चीज़ें दी हुई हैं, ठीक है, यहाँ पे क्योंकि आपको दो अलग डेटा दिए हैं, तो इन दो अलग डेटाज की वजह से यहाँ पे वॉल्यूम भी दोनों के लिए अलग लगेंगे। तो जब वॉल्यूम ऑफ मटेरियल निकालना होता है ना, कि जिस भी मटेरियल से आपने उसको बनाया है उसका वॉल्यूम निकालो, तो एक्चुअली में वहाँ पे आपको निकालना होता है क्या, वॉल्यूम ऑफ मटेरियल निकालने के लिए आपको क्या निकालना होता है कि जो आउटर वॉल्यूम होगा, आउटर डायमेंशन से निकला हुआ वॉल्यूम माइनस इनर डायमेंशन से निकला हुआ वॉल्यूम, ठीक है, आउटर डायमेंशन से निकला हुआ वॉल्यूम और आप लोगों का क्या इनर डायमेंशन से निकला हुआ वॉल्यूम, इन दोनों को आप जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, आप लोगों का वॉल्यूम ऑफ मटेरियल। तो जब भी ये इनर आउटर वाला सवाल आए, आप हमेशा ये डिसाइड करो कि आपको क्वेश्चन में किस चीज़ का वॉल्यूम पूछ रहा है। तो मैडम यहाँ पे तो ये मास पूछ रहा है पाइप का, मतलब उस पर्टिकुलर पाइप को बनाने में आ, कितना वजन लगा होगा, मतलब उसको पाइप में इंटरेस्ट है, पाइप के मटेरियल में इंटरेस्ट है, राइट। उसको किसमें इंटरेस्ट है, पाइप के मटेरियल में इंटरेस्ट है, बराबर। उसको किसमें इंटरेस्ट है, पाइप के मटेरियल में इंटरेस्ट है, ओके ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का अगर कोई मुझसे टू फाइंड पूछे तो टू फाइंड तो मैं नो डाउट इतना ही लिख दूंगी कि ठीक है टू फाइंड में यहाँ पर आ जाएगा मास ऑफ द pipe, खत्म। लेकिन अगर कोई मुझसे इसका सोल्यूशन पूछे तो मुझे यहाँ पे मास डायरेक्टली नहीं निकाल सकती हूँ मैं, मेरे को अगर यहाँ पे चीज़ों को कैलकुलेट करना है तो पहले मुझे क्या निकालना पड़ेगा, वॉल्यूम निकालना पड़ेगा, ठीक है, मुझे वॉल्यूम निकालना पड़ेगा। लेकिन मैं किसका वॉल्यूम निकालूंगी, पाइप की कैपेसिटी कितनी है ये वाला वॉल्यूम निकालूंगी, या फिर पाइप किस मटेरियल से बना है, है ना, बराबर उसका वॉल्यूम निकालूंगी। तो ऑब्वियस है यहाँ पर हम लोग अब लोग क्या निकालने वाले हैं, वॉल्यूम निकालने वाले हैं, किसका, उस मटेरियल का जिससे वो पाइप बना हुआ है, ठीक है। तो पाइप का ऐसा कोई मटेरियल स्पेसिफाई किया गया है क्या? हाँ, वुड, देखो वुड के बारे में बताया गया है, है ना। तो वॉल्यूम ऑफ वुड, ठीक है, इन पाइप, मतलब उस पाइप को बनाने के लिए कितनी लकड़ी का इस्तेमाल हुआ, क्योंकि मास उस लकड़ी की वजह से होगा, है ना। मास उसके अंदर जो वॉल्यूम, उसके अंदर जो आपका क्या कहते हैं, अ, क्या कहते हैं आपका जो वॉल्यूम जो है, जो मास है, वो उस लकड़ी की वजह से है। तो आपको किस चीज़ में इंटरेस्ट होना चाहिए, आपको उस लकड़ी में ही इंटरेस्ट होना चाहिए, जो कि अगेन क्या होगा, आउटर डायमेंशन, ठीक है, माइनस आपका इनर डायमेंशन, डन। अब चाहे आउटर डायमेंशन यूज़ करो या चाहे तुम इनर डायमेंशन यूज़ करो, फॉर्मूला सिलेंडर का तो सेम ही होगा, है ना। फॉर्मूला होगा पाई आर स्क्वायर, हाँ, बट इनर वाला, सॉरी आउटर वाला R into H, H outer inner जैसा कुछ नहीं होता है, एच एच है फिलहाल। यहाँ पे पाई आर स्क्वायर आपका आउटर वाला मल्टीप्लाई बाय आपकी हाइट। अब आप देख रहे हो कि मैडम आप यहाँ से पाई और एच कॉमन निकाल सकते हो, फॉर्मूला बनेगा R square outer minus R square कितना इनर, ऊपर एरर हो गया, यहाँ पे इनर कर लेना, ठीक है, ओके। पाई की value twenty two by seven, height की value thirty five, R square outer, outer वाला रेडियस आपको कितना दिया हुआ है, आउटर वाला रेडियस आप लोगों के पास है, एक मिनट यहाँ पे आउटर वर्ड आना चाहिए था, मैंने यहाँ पे एरर कर दी, ठीक है। आउटर रेडियस आपके पास कितना है 14, यानी कि 14 का स्क्वायर। इनर रेडियस आपके पास कितना है 12, यानी कि 12 का स्क्वायर, ठीक है। तो देखो क्या होगी कैलकुलेशन, सेवन वन ज़ा सेवन फाइव ज़ा, तो twenty two into five that is going to be one one zero. अच्छा यहाँ पे वन नाइन्टी सिक्स माइनस आपका वन फोर्टी फोर हो जाएगा, मैंने 14 का स्क्वायर किया है और कुछ भी नहीं किया है, तो माइनस कर लो, कितना हो जाने वाला है, 9 में से 4 गया that is आपका 5, और 6 में से दो चार गया यानी कि 2, फिफ्टी टू इंटू एक सौ दस, तो बस फिफ्टी टू इंटू एक सौ दस इस पर्टिकुलर मल्टीप्लिकेशन को परफॉर्म करो, इससे जो निकल कर आएगा that will be your what, that will be your volume, वो आप लोगों का क्या कहलाएगा, वॉल्यूम।
तो मैंने इनको प्रॉपर तरीके से मल्टीप्लाई किया और यहाँ से जो चीज़ मुझे निकल के आई वो है मेरा five seven two zero centimetre cube. मतलब जो उस पाइप को बनाने के लिए जो हमने लकड़ी इस्तेमाल की, उस लकड़ी का उस पाइप के अंदर में वॉल्यूम कितना है, इतना वॉल्यूम है। ठीक है, वो जो लकड़ी आपने इस्तेमाल की उस लकड़ी का वॉल्यूम कितना है, लकड़ी का वॉल्यूम इतना है। डन। ठीक है, ये इस तरीके से, बराबर। लेकिन मैडम हमको तो वॉल्यूम नहीं ढूंढना था, हमको तो मास ढूंढना था, आपने कहाँ हमको ये वॉल्यूम वॉल्यूम के चक्कर में पढ़ा दिया। तो देखो यार, डायरेक्टली ना आप लोगों का जो आंसर है वो निकल कर नहीं आ जाता है कि ठीक है ये आ गया, मेहनत करनी पड़ती है। अब देखो क्वेश्चन की स्टार्टिंग में गिवन इन्फॉर्मेशन में आपको दिया था कि one centimetre of cube of wood has mass of point six gram, यानी कि एक सेंटीमीटर क्यूब ऑफ वुड, ठीक है, क्वेश्चन वाला ऐसा कह रहा है, हैज मास ऑफ वन ग्राम, है ना, एक ग्राम का जो है 0.6 ग्राम उसका वजन होगा एक सेंटीमीटर क्यूब का। अब हम लोग अगेन यहाँ पे हमारे दो प्यारे प्यारे छोटे छोटे से कॉलम्स बनाएंगे। एक कॉलम की हेडिंग देंगे हम लोग वॉल्यूम, ठीक है, और उसकी यूनिट होगी सेंटीमीटर क्यूब। दूसरे कॉलम की हम लोग यहाँ पे हेडिंग दे देंगे आप लोगों का मास और उसकी हेडिंग होगी कितनी ग्राम। क्वेश्चन वाले के अकॉर्डिंग, ठीक है, क्वेश्चन वाले के अकॉर्डिंग अगर, ठीक है, क्वेश्चन वाले के अकॉर्डिंग अगर आप लोगों का वॉल्यूम वन सेंटीमीटर क्यूब होता है, है ना, क्वेश्चन वाले के अकॉर्डिंग अगर वॉल्यूम वन सेंटीमीटर क्यूब होता है तो मास होता है 0.6, बराबर मास कितना होता है 0.6। डन, ठीक है मैडम, डन। अब यहाँ पे लेकिन हम लोगों को क्वेश्चन में क्या हमारा वॉल्यूम वन है? नहीं, हमारा वॉल्यूम वन नहीं है। हमारा वॉल्यूम कितना है? हमारा वॉल्यूम तो फाइव सेवन टू ज़ीरो है। हमारा वॉल्यूम कितना है? हमारा वॉल्यूम तो फाइव सेवन टू ज़ीरो है। तो अगर वॉल्यूम फाइव सेवन टू ज़ीरो होगा तो हम लोगों का मास कितना रहेगा? कुछ नहीं, एक्स मान लो और क्रिस क्रॉस कर लो। अगर एक्स माना, क्रिस क्रॉस किया तो यहाँ से आ जाएगा five seven two zero multiply by zero point six. और कुछ नहीं करना है, यहाँ पे सादा सिंपल सा मल्टीप्लिकेशन परफॉर्म करना है। जैसे ही आपने ये मल्टीप्लिकेशन परफॉर्म किया आपका आंसर आ जाएगा थ्री फोर थ्री टू ग्राम। ठीक है, अब क्योंकि हम लोगों को इतना बड़ा आंसर ग्राम में लिखना अच्छा नहीं लग रहा है, मैं इसको थाउजेंड से डिवाइड कर रही हूँ। ठीक है, क्यों थाउजेंड से डिवाइड कर रहे हैं? क्योंकि हमको पता है कि वन के जी इज इक्वल्स टू कितना ग्राम्स होता है, थाउजेंड ग्राम्स होता है।
ठीक है, वन के जी इक्वल टू कितना ग्राम होता है, थाउजेंड ग्राम होता है, बराबर। तो यहाँ पे हम लोगों ने इसको जस्टिफाई कर दिया कि वन के जी is equal to thousand gram, so यहाँ से three point four three two K जी ये मेरे पास आ गया। मतलब उस पर्टिकुलर पाइप को बनाने के लिए, ठीक है, आप लोगों के पास कितना रहा होगा, उस पाइप का वजन कितना रहा होगा, mass of pipe is three point four three two K G, इतना किलो लकड़ी लगी होगी, ठीक है, बराबर। तो ये जो इन्फॉर्मेशन आपको थी कि वन सेंटीमीटर क्यूब आप लोगों का पॉइंट सिक्स ग्राम होता है, ये इन्फॉर्मेशन हम लोगों को क्या थी, गिवन दी हुई थी। ऐसे ही कुछ भी आपको दिया जा सकता है, ज़रूरी नहीं है कि हमेशा वन के लिए ही डेटा दिया जाए। कल को ये भी दिया जा सकता है कि टू सेंटीमीटर क्यूब का इतना मास, तो यहाँ पे फिर हम लोग टू के लिए पुट करेंगे, ठीक है। तो बस यहाँ पे अपन एक लाइन लिख लेते हैं कि देयरफॉर टोटल मास, ठीक है, of pipe is given by, कि टोटल मास जो है वो इस तरीके से निकाला जाएगा। बस क्रिस क्रॉस किया, आंसर निकाला, सवाल खत्म हो गया हम लोगों का, है ना। तो सवाल बहुत ही प्यारा सा था, छोटा सा था। फिलहाल इस डिस्कशन को यहाँ पे रोकते हैं। हाँ, लेकिन मैं तुम्हें एक चीज़ बता दूँ कि जो तुम्हारी थर्टीन पॉइंट सिक्स है, थर्टीन पॉइंट सिक्स में अभी जो मैंने आपको ज्ञान दिया कि जब आपको आउटर डायमेंशन दिया जाए, जब आपको इनर डायमेंशन दिया जाए, तो आपके पास दो प्रकार के वॉल्यूम होते हैं। या तो कोई आपसे ये पूछ सकता है कि उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को बनाने के लिए उसने कितना मटेरियल का वॉल्यूम कितना है, या फिर ये पूछ सकता है कि उस ऑब्जेक्ट की कैपेसिटी क्या है। तो मैंने आपको दोनों के लिए बताया कि किस केस में आपको कौन सा वाला वॉल्यूम इस्तेमाल करना है। तो आपकी ही देखो थर्टीन पॉइंट सिक्स में जो क्वेश्चन नंबर सेवन है, क्वेश्चन नंबर सेवन भी देखो इसी तरीके का है, है ना। कैसे आपको पूरी की पूरी पेंसिल का डायमीटर दिया है, यानी कि पूरा का पूरा पेंसिल, मतलब पूरी की पूरी पेंसिल मतलब आउटर, और आपको ग्रेफाइट का भी डायमीटर दिया है, मतलब अंदर वाले का जो ग्रेफाइट होता है पेंसिल के अंदर जो काला काला पोर्शन होता है उसका भी दिया है। मतलब इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में भी आपको आउटर और इनर ये दो डेटा दिए हैं, ठीक है। आपको यहाँ पे देखो ध्यान से क्या पूछ रहा है, find the volume of the wood, कि इस पर्टिकुलर पेंसिल को बनाने के लिए वुड कितना इस्तेमाल हुआ। तो देखो वुड बेसिकली अगर आपको निकालना है तो वो पेंसिल किससे बनी है, पेंसिल दो चीज़ों से बनी है, एक ग्रेफाइट से बनी है और एक आपके वुड से बनी है, ठीक है। ग्रेफाइट का मतलब होता है इनर पार्ट, तो इनर पार्ट का वॉल्यूम तो सादा सिंपल तरीके से निकल के आ जाएगा, पाई आर स्क्वायर इनर वाला इंटू हाइट। लेकिन जो वुड है वो आउटर मटेरियल है और आपका जो भी ऑब्जेक्ट होता है वो आउटर मटेरियल किस चीज़ से बना है, ठीक है, आउटर वाला पार्ट आपका किस चीज़ से बना है, अगर किसी ने इसका वॉल्यूम पूछ लिया तो आपको आउटर माइनस इनर करना होगा, ठीक है। तो क्योंकि पेंसिल वाले क्वेश्चन में ग्रेफाइट आउटर पार्ट में है, सॉरी ग्रेफाइट इनर पार्ट में है और वुड आपके आउटर पार्ट में है, तो अगर किसी ने तुमसे ग्रेफाइट का पूछा है मतलब उसने तुमको इनर वाले का पूछा है, लेकिन अगर किसी ने तुमसे आउटर वाले मटेरियल का पूछ लिया तो आउटर वाले मटेरियल का वॉल्यूम कैसे निकाला जाता है, आउटर वाला वॉल्यूम माइनस इनर वाला वॉल्यूम। तो इस तरीके से तुम्हें वॉल्यूम ऑफ वुड मिलेगा। तो कई लोगों को इस क्वेश्चन में ऐसा लगता है कि यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ वुड निकालने के लिए डायरेक्टली पाई आर स्क्वायर में डायरेक्टली आर स्क्वायर आउटर वाला पुट करके आंसर निकाल लेंगे इनटू हाइट करके, तो गलत है। इसमें आउटर माइनस इनर करोगे तो जाके वुड मिलेगा। बल्कि कोई भी ऐसा क्वेश्चन जो कि दो डायमेंशन से बना है, आउटर डायमेंशन से बना है, इनर डायमेंशन से बना है, और उसमें अगर किसी ने तुमसे आउटर वाले का वॉल्यूम पूछ लिया तो हमेशा वो माइनस करके ही निकलेगा, ठीक है। ओके, फिलहाल इस डिस्कशन को अभी हम लोग यहाँ रोकते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद वो जो ग्रेफाइट वाला सवाल है, है ना, बराबर, वो वाले सवाल को तुम्हें मुझे अटेम्प्ट करके भेजना है और सही भेजना, गलत मत भेजना।